तो सबसे पहले तो आप दुकान का नाम बताईए राम शरुप अन्वाई यह आपने कब शुरुवात हुई थी इस दुकान की? करीब शमद्यों किया 84 साल हो गए चारासी साल हो गए ज्या बातली? तो ये हमारे पिटाजी ने स्टार्ट कर लिए आपके पिटाजी ने है अच्छा उनका नाम जी रामसुरुफ जी अच्छा उनके नाम पर ही है इनी के नाम से चल लेगे तो जैसा कि मैंने देखा कि यहापे कोई बोर्ड नहीं लगा हुआ आपने कोई जैसे दुकानों में लगाए हुए रखते हैं लेकिन आपने कोई भी बोर्ड नहीं लगा रखा तो उसकी कुछ खास वजा कि दुकान इतनी पुरा नहीं है कि हार कोई जालता है क्या बात अजी तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी जाइंट साइज जलेवी अभी इना में तोड़ तो यह इतनी विशाल जलेवी का क्या राज़ है यह पीजाएं है मतला आम जलेवी तो सब जगे मिलती है सही वाद है लेकिन यह जलेवी हर जगे नहीं मिली यह तो मानना पड़ेगा जी और मैंने सुनाए कि आप जैसे यह जो समुसे और कचोडी है तो आप इसको अलग अ अच्छा मतलब पत्ते के ऊपर और साथ में आप आलू की सब्सी वगरा भी देते हैं जैसे यह जैसे यह कितने में आता है 15 रूपर जाबात है तो तंदर रूपर में आपको चाननी चौक में चावडी बजार में आपको यहां से अच्छा प्रेसेंटेशन शायद ही मिल सकता है बिल्कुल नैचुरल है बिल्कुल सस्ता संदर टकाओ है तो आप राम सुरुप जी के बेटे हैं यह तो आप यहां पे जरूर आईए और यहां पे अलग-अलग चीजों का आनन जरूर उठाईए वैसे ही यह सुबह बेटमी पूडी के लिए भी मशूर है लेकिन वो सुबह साड़े बारा बज़ बज़ पकी रहता है तो अभी यहां पे दोपैर के चार बज़े हुआ है शाम के चार और आज हमें बेटमी बने रहिएगा लेड़स एक्स्प्रोड़